Hi friends, welcome back to my YouTube channel. और ये कोई एक व्लॉग नहीं है, तो ये ना एक छोटी छोटी क्लिप्स हैं। मेरी मदर की surgery हुई थी अभी कुछ दिन पहले, तो मैंने वहाँ पे छोटी छोटी क्लिप्स ली थी, तो उसको मैंने सब एक एडिट करके ना एक वीडियो बना दी है छोटी सी, तो वो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो मेरी मदर की surgery हुई थी, माशाल्लाह से अब वो थोड़ा बेहतर हैं। तो अगर वीडियो देख कर दीजिएगा और मेरी मदर के लिए दुआ ज़रूर करिएगा। और चलिए देखिए, और प्लीज़ दुआ में याद रखिएगा।
तो यहाँ पर हम लोग आ चुके थे जिस दिन उनकी surgery थी। मॉर्निंग में हमें आना था, यहाँ पे उनको एडमिट कराना था और उसके बाद उनकी surgery होनी थी इवनिंग के टाइम पे। यहाँ पर उनको एडमिट कराया, उसके बाद शाम होने लगी, धीरे धीरे टाइम गुजरने लगा और फिर उसके बाद उनकी surgery का टाइम आ गया। यहाँ पर उनको surgery के लिए लेके जाया जा रहा था ओटी में। फाइनली वो यहाँ से जा रही हैं और बहुत ज़्यादा टेंस में थी, हम भी बहुत टेंस में थे, दुआएँ कर रहे थे कि सब कुछ अच्छे से हो जाए। उसके बाद ये यहाँ पर आपको इनका फेस देख के लग भी रहा होगा। और फिर यहाँ से वो ओटी में जाने लगी हैं, ओटी में वो पहुँच चुकी हैं यहाँ पर। और फाइनली उनका ऑपरेशन होने के लिए चला गया था। यहाँ पर हम थोड़ा बाहर ओटी के बैठे हुए थे क्योंकि हम बहुत ज़्यादा टेंस थे और अंदर ऑपरेशन चल रहा था, रेड लाइट जल रही थी ओटी के बाहर, तो वो और भी ज़्यादा ना वो लगती है, तो उससे हमें थोड़ी घबराहट हो रही थी। पूरा डेढ़ घंटे का ऑपरेशन थी, उनकी surgery थी। यहाँ पर थोड़ा वरीशा को देख देख के ना स्माइल भी आ रही थी और यहाँ ना मैं थोड़ा माहौल को ना वो करने के लिए ना थोड़ा टेंस दूर करने के लिए फेसेस बना रही थी ताकि लोग हंसे। उसके बाद फाइनली उनकी surgery हो गई, Alhamdulillah बहुत अच्छी surgery हुई और वो फाइनली ओटी से बाहर आ गई अपने रूम में। यहाँ वो एनेस्थीसिया के अभी थोड़े नशे में थी तो इसलिए उनको सब सुनाई दे रहा था, वो बोल नहीं पा रही थी। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पे बच्चे बिल्कुल भी अलाउ नहीं थे बारह साल से नीचे के, बट मेरे साथ मजबूरी थी, मेरी अम्मा थी तो मुझे वरीशा को बीच बीच में लेके जाना पड़ रहा था। और मैं ना ज़्यादा टाइम वहाँ नहीं रुक रही थी, थोड़ी देर के लिए जाती थी फिर आ जाती थी। यहाँ पर हम अभी उनसे बात कर रहे थे, उनको सब पता चल रहा था, वो अपना हल्का फुल्का मतलब हमें बता रही थी इशारों में कि हाँ मैं ठीक हूँ ये सब कुछ। तो यहाँ पर थोड़ा अब्बू भी बैठे हुए हैं कि हाँ आप बोलें, क्योंकि एनेस्थीसिया का थोड़ा सा नशा निकलने में टाइम लगता है। फिर उसके बाद वरीशा के साथ थोड़ी नानू की मस्ती चल रही थी, यहाँ पर वरीशा और नानू मस्ती कर रहे थे। और ये नेक्स्ट डे का है, नेक्स्ट डे उनको मॉर्निंग में वॉक करवाई जा रही थी कि ताकि वो थोड़ा बेहतर फील करें। फिर उसके बाद उनका डिनर आने लगा। पूरे दिन शूट नहीं किया क्योंकि मैं हॉस्पिटल नहीं जा पाती थी वरीशा की वजह से। तीन दिन वो हॉस्पिटल में ही, तीन दिन मेरे सिर्फ बीच बीच में ही चक्कर लगे। यहाँ उनका डिनर चल रहा था क्योंकि ये नेक्स्ट डे की भी रात की थी। और उसके बाद हम यहाँ थोड़ा अपना फ़ोटोज़ ले रहे थे वरीशा के साथ भी, अपने साथ भी, अम्मा के साथ, क्योंकि ना वो एक उनका वहाँ surgery का दिन था और बहुत ज़्यादा टेंस का था, तो थोड़ा माहौल सही कर रहे थे। उसके बाद यहाँ पर फाइनली डिस्चार्ज वाला दिन आ गया, थर्ड डे हो गया। यहाँ डिस्चार्ज के लिए हम लोग उनका सब सिस्टर ने, नर्स ने उनको सब चेंज वेंज कराया, उनका सब कुछ अच्छे से चेकअप हुआ, डिस्चार्ज आया। डिस्चार्ज करा के हम उनको यहाँ से लेके जा रहे थे। वो थोड़ी खुश थी कि हाँ चलो मैं तीन दिन के बाद घर जा रही हूँ। वरीशा भी बहुत खुश थी कि अब मैं अपनी नानी जान को घर पे लेके जा रही हूँ। और यहाँ पर सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी हो चुकी थी। तो क्योंकि मैं डिस्चार्ज वाले दिन आई थी, क्योंकि मुझे पता था ज़्यादा टाइम नहीं रुकना है, एक डेढ़ घंटे की बात है, वरीशा को लेके चलते हैं। फिर यहाँ पर उनका जो ड्रिप लगी थी उसका वो सब निकाला जा रहा था यहाँ से निडल वगैरह को, कि अब वो सब सही हो जाए। जो ब्लड आ रहा था उसको रोका जा रहा था, उस पर बैंडेड वगैरह लगाया जा रहा था। वरीशा को देख के डर लग रहा था, ये हू हू क्या हो गया नानी को। हम कह रहे वरीशा नानी को क्या हुआ, तो कह रही हू हू, वो नानी के पास भी नहीं जा रही थी कि ये क्या हो गया है उनके। उसके बाद फाइनली हम यहाँ से डिस्चार्ज के लिए बाहर जाने लगे, मतलब अपनी कार की तरफ जाने लगे, उनको व्हील चेयर पर बिठाया। और ये जो उनके लगा हुआ है ना, ये गंदा खून जो निकलता है जहाँ उनकी surgery हुई है वहाँ से उनका ब्लड निकाला जा रहा है। और होम जाने का टाइम आ गया। यहाँ पे फाइनली वो अपनी कार में बैठ चुकी हैं और हम घर की तरफ जा रहे हैं। और वरीशा को बहुत मज़ा आ रहा था कि अब नानी जान घर पे जा रही हैं, मैं बहुत ज़्यादा मज़े मज़े करूँगी। फाइनली उसके बाद हम घर पहुँच गए। और प्लीज़ हमें दुआओं में याद रखिएगा, मेरी मदर के लिए प्लीज़ दुआ करिएगा, उनकी बहुत बड़ी surgery हुई थी, उसके लिए बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत है, दुआ करिए। Thank you so much, please like भी कर दीजिए, दुआओं में याद रखिए। Bye bye.